हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में reet 2015 के लेवल फर्स्ट paper के Hindi language सेकंड पोर्शन के 30 क्वेश्चंस सॉल्व किए गए हैं एंड ये क्वेश्चंस ऑथेंटिक answer key के साथ सॉल्व किए गए हैं। तो चलो सॉल्व करते हैं। Question number 61, Hindi language second portion का फर्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न पत्र निर्माण करने से पूर्व निम्न में से किस प्रपत्र को तैयार करना आवश्यक है? Option B blueprint. Next question, श्रव्य दृश्य सामग्री नहीं है। दूरदर्शन, चलचित्र और ड्रामा तीनों ही श्रव्य दृश्य सामग्री है, जबकि छायाचित्र दृश्य सामग्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौखिक अभिव्यक्ति कौशल का विकास करने का सशक्त माध्यम है। विद्यालय पत्रिका, नाटक, वाद विवाद या क्विज कार्यक्रम। तो ये होगा वाद विवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन का आवश्यक गुण है। वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता, ये तीनों ही मूल्यांकन के आवश्यक गुण है। Option D. Next question, भाषा दक्षता का प्रारंभिक कौशल है। प्रारंभिक कौशल होता है सुनना और अंतिम कौशल होता है लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा शिक्षक का विशेष अनिवार्य गुण है। ऑप्शन ए विषय का विस्तृत ज्ञान, ऑप्शन बी बाल मनोविज्ञान का ज्ञान, ऑप्शन सी शिक्षण विधियों का ज्ञान, ऑप्शन डी शुद्ध उच्चारण। ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से उपलब्धि परीक्षण निर्माण का चरण नहीं है। ऑप्शन ए शैक्षणिक उद्देश्यों को लिखना, ऑप्शन बी छात्रों की कमियों के कारणों की जानकारी प्राप्त करना, ऑप्शन सी प्रश्न निर्माण करना, ऑप्शन डी समंकन योजना तैयार करना। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भावात्मक पक्ष के मापन हेतु उपयुक्त मापनी है। व्यक्तित्व मापनी या अभिवृत्ति मापनी या उपलब्धि मापनी या प्रायोगिक मापनी। ऑप्शन बी अभिवृत्ति मापनी। नेक्स्ट हमारे पास एक गद्यांश है और इस गद्यांश को पढ़कर क्वेश्चन नंबर 69 से 73 तक का आंसर करने हैं। गद्यांश, फ्रांस के प्रसिद्ध दार्शनिक रोमा रोला ने कहा था कि पूर्व में एक भयंकर आग लगी है जो कि वहां के अंधविश्वास एवं कुरीतियों रूपी झाड़ झंखाड़ को दग्ध करती हुई शीघ्र ही पाश्चात्य को भी अपनी चपेट में लेने वाली है। रोमा रोला का संकेत स्पष्ट रूप से दयानंद सरस्वती की ओर था, जो कि भारतीय जनजागरण के पुरोधा के रूप में उभरकर सामने आए थे। क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 69, अंधविश्वास में समास है। अंधविश्वास में समास है कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपसर्ग, तत्सम शब्द और Hindi के प्रत्यय से निर्मित शब्द है। दार्शनिक, झाड़ झंखाड़ों, कुरीतियों या पाश्चात्य। तो करेक्ट आंसर होगा कुरीतियों। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरोधा शब्द में संधि है, विसर्ग संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में तत्सम शब्द है। शब्द है हमारे पास संकेत, चपेट, आग, झाड़। इनमें से संकेत तत्सम शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में पूर्वकालिक क्रिया प्रयोग है। भयंकर, उभर कर, करती हुई के रूप में। Option B will be correct answer, उभर कर।
नेक्स्ट हमारे पास काव्यांश है और इस काव्यांश के आधार पर क्वेश्चन नंबर 74 टू 78 तक आंसर करने हैं। काव्यांश, क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विष रहित विनीत सरल हो। तीन दिवस तक पथ मांगते रघुपति सिंधु किनारे, बैठे पढ़ते रहे छंद अनुनय के प्यारे प्यारे। उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से, उठी अधीर धधक पौरुष की आगराम के सर से। सिंधु देहदर त्राही त्राही करता आ गिरा शरण में, चरण पूज दासता ग्रहण की बंदा मूड बंधन में। सच पूछो तो सर में ही बसती है दीप्ति विनय की, संधि वचन सा पूज्य उसी का जिसमें शक्ति विजय की। क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 74, उपयुक्त काव्यांश के प्रथम चरण का भाव है। प्रथम चरण है हमारे पास क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, और ऑप्शंस है ऑप्शन ए क्षमा करना भुजंग का स्वभाव है, ऑप्शन बी क्षमा शक्तिशाली को शोभा देती है, ऑप्शन सी बलहीन व्यक्ति के लिए क्षमा आभूषण है, ऑप्शन डी भुजंग का गरल ही उसकी क्षमा है। Option B will be correct answer, क्षमा शक्तिशाली को शोभा देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरे और चौथे चरण का केंद्रीय विचार है। तीसरा और चौथा चरण इस प्रकार था कि तीन दिवस तक पथ मांगते रघुपति सिंधु किनारे, बैठे पढ़ते रहे छंद अनुनय के प्यारे प्यारे, यानी कि अनुनय विनय से दुष्टों को नहीं समझाया जा सकता। Option A. Next question, bonus question था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस काव्यांश के पांचवें, छठे और सातवें चरण में किस भाव की अभिव्यक्ति हुई है? तो इन चरणों में अभिव्यक्ति हुई है राम के पौरुष की। नेक्स्ट क्वेश्चन, विनय की दीप्ति किसमें निवास करती है? विनय की दीप्ति शर में निवास करती है, ये नौवें चरण में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्ता के साथ नए कारक चिन्ह युक्त वाक्य में क्रिया सदैव सामान्य वर्तमान काल की होती है, या क्रिया सदैव भूतकाल की होती है, या क्रिया अपूर्ण वर्तमान काल की होती है, या क्रिया पूर्ण वर्तमान काल की होती है। नए कारक चिन्ह युक्त वाक्य में क्रिया सदैव भूतकाल की होती है। ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन अव्यय का प्रकार नहीं है? अव्यय चार प्रकार के होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय और विस्मयादि बोधक अव्यय। संज्ञा विशेषण ये कोई अव्यय का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह वही लड़का है जिसने कल चोरी की थी। उपरोक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य है, रेखांकित वाक्य है विशेषण उपवाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाहो तो इस कलम से पूरी कहानी लिख लो। इस वाक्य में कलम किस कारक में है? कलम है करण कारक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहां जहां वह गया उसका बहुत सम्मान हुआ। रेखांकित अंश है, रेखांकित अंश है विशेषण उपवाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा का मुख्य कौशल है। भाषा के चार मुख्य कौशल होते हैं, लिखना, पढ़ना, बोलना और सुनना। तो ये सभी भाषा के कौशल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक है। योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक है W H Kilpatrick. Next question, छोटे बालकों की कल्पना शक्ति विकसित करने का माध्यम है। ऑप्शन ए महापुरुषों की जीवनियाँ, ऑप्शन बी रसानुभूति कविताएँ, ऑप्शन सी पौराणिक गाथाएँ, ऑप्शन डी परियों की कहानियाँ। Option D will be correct answer. अगर बालकों की कल्पना शक्ति का विकास करना है तो उन्हें परियों की कहानियाँ सुनानी चाहिए, जैसे कि वे आगे से आगे कल्पना करें और उनमें कल्पना शक्ति का विकास हो। और ये जो महापुरुषों की जीवनियाँ हैं और पौराणिक गाथाएँ हैं, ये उनके चरित्र निर्माण में और उनके व्यक्तित्व को सशक्त बनाने में योगदान देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा शिक्षण के सिद्धांत है। प्रेरणा का सिद्धांत, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत, उपयुक्त सभी, यानी ये सभी भाषा शिक्षण के सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषाई कौशलों यथा सुनना, बोलना, पढ़ना एवं लिखना का विकास किस कक्षा तक पूर्ण हो जाना चाहिए? तो इनका विकास कक्षा पांचवी तक पूर्ण हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र की मौखिक अभिव्यक्ति की योग्यता का मूल्यांकन करते समय निम्न में से आवश्यक है। शुद्ध उच्चारण, उचित गति, व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग, उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रवण कौशल को विकसित करने के लिए उपयुक्त प्रणाली है। व्याख्या प्रणाली, तुलना प्रणाली, गीत प्रणाली या खेल प्रणाली, ऑप्शन डी खेल प्रणाली। देन फ्रेंड्स, ये थे थर्टी क्वेश्चंस जो कि हमने ऑथेंटिक आंसर की के साथ सॉल्व किए। ये क्वेश्चंस बहुत ही इजी थे और अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको मेरा ये एफर्ट पसंद आया होगा। तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and all the best.